दोस्तों छूटी छूटी पांच कहानिया लेकर के आया हूँ, जिसे हम लगू कता भी कहते हैं। सर में भैंकर दर्द था, उस्व अपने परिशीत केमिस्ट की दुकान में सरदर्द की गोली लेने रुका। दुकान पर नौकर था, उसने मुझे गोली का पत्ता दिया, तो उससे मैंने पूछा साप कहा गए हैं। तो उसने का साप के सर में दर्द था, सो सामने वाले दुकान में कौफी पीने गए, अभी आते होंगे। मैं अपने हाथ में लिए उस दवाई के पत्ते को देखने लगा। एक दूसरी लगुका था, मा का ब्लड पेशर और शूगर बढ़ा हुआ था। सवेरे सवेरे उन्हें लेकर अपने उनी के पुराने डॉक्टर के पास लेकर के गया और क्लिनिक से बाहर उनके गार्डन का नजारा दिख रहा था। जहां डॉक्टर साब योग और व्यायाम कर रहे थे। मुझे करीब 45 मिनट इंतजार करना पड़ा। कुछ देर में डॉक्टर साब अपना नीमबो पानी लेकर क्लिनिक आये और मा का चेक अप करने लगे। उन्होंने मम्मी से कहा आपकी दवाईयां बढ़ानी पड़ेगी और एक परचे पर करीब 5 या 6 दवाईयों के नाम लिखे। उन्होंने मा को दवाईयां रेगुलर रूप से खाने के हिदायत भी दी। बाद में मैंने उत्सुकता वश उनसे पूछा कि क्या आप बहुत समय से योग कर रहे हैं डॉक्टर सब। तो उन्होंने कहा पिछले 15 साल से योग कर रहा हूँ और ब्लड प्रिशर और अन्हें बहुत सी बिमारियों से बचा हुआ हूँ। मैं अपने हाथ में ले हुए मा के उस पर्चे को दिख रहा था जिसमें उन्होंने ब्लड प्रिशर और शूगर कम करने की कई दवाईयां लिख रखी। इसी ही एक और कहानी दोस्तों। अपनी बीवी के साथ ब्यूटी पारलर गया। मेरी बीवी को हेर ट्रिट्मेंट कराना था क्योंकि उनके बाल काफी खराब हो चले थे। रिसेप्शन में बैठी लड़की ने उन्हें कई तरह के पैकेज बताएं और उनके फायदे भी। पैकेज बारा सो से लेकर तीन हजार तक के थे। कुछ डिसकाउंट के बाद मेरी बीवी को उन्होंने तीन हजार रुपे वाला पैकेज 24 सुम्ह कर दिया। हेर ट्रिट्मेंट के समय जब उनका ट्रिट्मेंट करने वाली लड़की के बालों से अजीब सी खुश्बू आ रही थी। तो मैंने उससे पूछ लिया आपने क्या लगा रखा है। कुछ अजीब सी खुश्बू आ रही है। तो उसने कहा कि उसने सर में उसने तेल में मेथी और कपूर मिला कर रखा है। इससे बाल सॉफ्ट हो जाते हैं और जल्दी बढ़ते हैं। मैं अपनी बीवी की शक्ल देख रहा था जो 2400 रुपे में अपने बाल अच्छे कराने आई थी। इसी तरह एक और छुटी सी कहानी। मेरी रेईस कजीन जिसका बड़ा डेरी फार्म है। उसके फार्म पर जाना हुआ मेरा फार्म में करीब डेर सो विदेशी गाये थी जिनका दूद मशीनों द्वारा निकाल कर प्रोसेस किया जा रहा था। एक अलग हिस्से में दो देसी गाये हर आचारा खा रही थी। पूछने पर बताया कि उनके घर पर उन गायों का दूद नहीं आता जो विदेशी हैं जिनका दूद उनके डेरी फार्म से सप्लाई होता है। बलकि परिवार के इस्तिमाल के लिए इन दो देसी गायों का दूद दही और घी इस्तिमाल होता है। मैं उन लोगों के बारे में सोच रहा था जो ब्रैंडिट दूद को बेस्ट मान कर खरीदते हैं दोस्तों ऐसे एक और चूटी सी कहानी एक पसिद रेस्तरा जो की अपने विशिष्ट थाली और शुद्ध खाने के लिए पसिद है हम खाना खाने गए माँ पर निकलते वक्त महां के मैनेजर ने बड़ी विनमरता से पूछा सर खाना किसे लगा हम बिलकुल शुद तेल घी और मसाले उप्योग करते हैं हम कोशिश करते हैं बिलकुल घर जैसा खाना लगे मैंने खाने की तारिफ की तो उन्होंने अपना विजिटिंग कार्ट देने को अपने केबिन में गए काउंटर पर एक तीन डब्बों का स्टील का टिफिन रखा हुआ था एक वेटर ने दूसरे से कहा सुनील सर का खाना अंदर केबिन में रख दे बाद में खाएंगे तो मैंने वेटर से पूचा क्या सुनील जी यहां नहीं खाते तो उसने जवाब दिया सुनील सर कभी बाहर का खाना नहीं खाते हमेशा घर से आया हुआ ही खाते हैं मैं अपने हाथ में 1670 रुपए के बिल को देख रहा था दोस्तों हम जिसे सही जीवन शैली समझते हैं वो हमें ब्रहमित करने का जरीया मातर है हम कंपनियों के 80 एम मातर हैं जिसमें से कुशल मार्केटिंग वाले लोग मोटा पैसा निकाल लेते हैं अक्सर जिन चीज़ों को हमें बेचा जाता है उन्हें बेचने वाले खुद इस्तिमाल नहीं करते अपना खैल रखेगा